साथियों नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल Success Junction एक कदम सफलता की ओर। और हम लेकर के आ गए हैं आज आपके लिए मध्यप्रदेश के राष्ट्रीय उद्यान। जी हाँ, सभी महत्वपूर्ण फैक्ट सहित एक एक जानकारी आपको ऐसी जानकारी भी दी जाएगी जो अभी तक आपने पढ़ी नहीं होगी, जो किताबों में तो नहीं है लेकिन परीक्षाओं में आती है। जी हाँ, MP POLICE के पेपर में कुछ ऐसे ही प्रश्न ढूंढे जाते हैं जो पेपर को कठिन बना दें, तो ऐसे ही कुछ प्रश्नों को लेकर के हम आपके लिए आ गए हैं। तो आइए चलते हैं, ये है पार्ट वन, इसके बाद पार्ट टू आएगा। इसमें हमने टाइगर प्रोजेक्ट जितने भी राष्ट्रीय उद्यानों पर चल रहे हैं मध्यप्रदेश में, उन सभी राष्ट्रीय उद्यानों को हमने कवर किया है। तो चलिए चलते हैं। सबसे पहले एक मोटिवेशनल थॉट होगा जो आपके अंदर ऊर्जा का संचार करेगा और आपको अपने लक्ष्य की ओर अग्रसर करेगा। आइए देखते हैं। तो बाधाएं हैं कौरव दल से, इन सब पर तुम कूच करो, अर्जुन सा योद्धा बनकर गांडीव लेकर टूट पड़ो। जी हाँ, कितनी भी बाधाएं आपके सामने आ जाएं, कितने भी कठिन पेपर आपके सामने आ जाएं, आपको घबराना नहीं है। इन सब पर तुमको कूच कर देना है, क्योंकि तुम अर्जुन से योद्धा हो, तुम्हारी तैयारी बिल्कुल पक्की है और हमारे साथ बने रहोगे तो तैयारी आपकी बहुत बेहतरीन होने वाली है। तो तुम अर्जुन से योद्धा हो, गांडीव लेकर टूट पड़ो, अपनी कॉपी किताब पेन लेकर के टूट पड़ो परीक्षा पर, और इस बार फतह कर देना है। चलिए चलते हैं। देखिए अब हम अपन अपन चलते हैं अपने वीडियो की ओर। देखिए मध्यप्रदेश में कुल बारह राष्ट्रीय उद्यान है। देखिए अभी तक कुछ किताबें अभी भी ग्यारह बताती हैं, लेकिन वर्ष दो हज़ार उन्नीस बीस में यहाँ पर कूनो पालनपुर जो अभ्यारण्य था उसको राष्ट्रीय उद्यान घोषित कर दिया गया है। तो अब कुल मिलाकर के बारह राष्ट्रीय उद्यान हो गए हैं। पहला अपडेट यही है, आपको याद रखना है, बारह राष्ट्रीय उद्यान है। ठीक है, तो एक एक करके हम सभी राष्ट्रीय उद्यानों से आपको परिचित कराएंगे, सचित्र वर्णन करेंगे, आपको चित्र भी दिखाएंगे और महत्वपूर्ण बातें हम आपको बताने वाले हैं। तो चलिए पहले राष्ट्रीय उद्यान की तरफ चलते हैं। तो पहला राष्ट्रीय उद्यान है कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान। इसकी महत्वपूर्ण बातें क्या हैं, सारी जानकारी आइए हम आपको देते हैं। पहली बात, यह मध्यप्रदेश का सबसे पुराना राष्ट्रीय उद्यान है। सबसे पुराना राष्ट्रीय उद्यान है मध्यप्रदेश का कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान। क्यों है, आइए आपको दिखाते हैं। इस राष्ट्रीय उद्यान को सन उन्नीस सौ तैंतीस में जो है वो अभ्यारण्य के रूप में स्थापित किया गया था। उन्नीस सौ पचपन में इसको नेशनल पार्क के रूप में स्थापित किया गया। तो भाई ये तो अंग्रेजों के ज़माने का है, हम अंग्रेजों के ज़माने के उद्यान है, ये खुद ही कह रहा है। उन्नीस सौ तैंतीस में इसको अभ्यारण्य के रूप में स्थापित किया गया था। उन्नीस सौ पचपन में नेशनल पार्क के रूप में स्थापित किया गया। यह उद्यान मंडला तथा बालाघाट जिले के अंतर्गत आता था। कहाँ कहाँ? मंडला और बालाघाट, दो जगह यह फैला हुआ है। ठीक है, भारत में सर्वाधिक बारहसिंगा जो हैं, जिन्हें कान्हा का गहना कहा जाता है, कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान में ही पाए जाते हैं। और मध्यप्रदेश का राजकीय पशु जो है वो ब्रेडर प्रजाति का बारहसिंगा जो है मध्यप्रदेश का राजकीय पशु भी है। तो सबसे ज़्यादा कहाँ पर पाए जाते हैं? तो कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान में ही पाए जाते हैं। चलिए आगे आपको जानकारी देते हैं।
तो देखिए 1974 में इसे इस राष्ट्रीय उद्यान को बाघ परियोजना में जोड़ा गया, यानी कि 1974 में जो नेश, नेशनल कान्हा राष्ट्रीय उद्यान है इसको क्या किया गया, टाइगर प्रोजेक्ट के अंदर जोड़ दिया गया। ठीक है, तो टाइगर प्रोजेक्ट के जन्मदाता कौन है? तो विश्व की बात करते हैं तो गैनी मैनफोर्ड जो है वो टाइगर प्रोजेक्ट के जन्मदाता हैं। और अगर भारत की बात करते हैं तो कैलाश सांखिल जो है वो टाइगर प्रोजेक्ट के जन्मदाता है भारत में। बहुत सारे प्रश्न बनेंगे, पहले हम ये दोनों वीडियो कवर करेंगे। ये पार्ट वन है, इसके बाद पार्ट टू आ जाएगा, इसमें हमने छह राष्ट्रीय उद्यानों को लिया है, इसके बाद छह और राष्ट्रीय उद्यानों को हम ले लेंगे। तो पूरा जब ये टॉपिक कवर हो जाएगा तो फिर हम आपके लिए ऐसे एमसीक्यूज लेकर के आएंगे जो कि परीक्षाओं में आते हैं, अभी तक आए हैं और जो वहां पर दिमाग आपका चकरा देते हैं। तो प्रश्न कैसे बनेंगे वो सारी वीडियो हम आपके लिए लेकर के आने वाले हैं। तो अगर आपने वीडियो को अभी अभी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल भी दबा लीजिए, क्योंकि आपके सामने अगले तीन से चार दिनों में बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक आने वाले हैं MP POLICE और mppsc के नजरिए से। देखिए इस राष्ट्रीय उद्यान में हालो तथा बंजर घाटी जैसे प्रमुख दर्शनीय स्थल पाए जाते हैं। कान्हा राष्ट्रीय उद्यान बैगा और गौर जनजातियों का निवास स्थान भी माना जाता है, यानी बैगा जनजाति और गौर जनजाति जो है वो कान्हा राष्ट्रीय उद्यान में निवास करती हैं। आइए और जानकारी आपको देते हैं। इसी राष्ट्रीय उद्यान में श्रवण ताल भी स्थित है। जैसा कि आपको पता है राजा दशरथ ने श्रवण श्रवण कुमार की गलती से हत्या कर दी थी, तो जहां पर उनकी हत्या हुई थी वहां पर जो है एक तालाब का निर्माण किया गया और उसे श्रवण तालाब आज कहा जाता है। तो श्रवण तालाब किस राष्ट्रीय उद्यान के अंतर्गत है? तो कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान के अंतर्गत श्रवण तालाब पाया जाता है। भारत का एक ऐसा पहला राष्ट्रीय उद्यान है जिसका अपने स्वयं का शुभंकर है। इस राष्ट्रीय उद्यान का शुभंकर भूर सिंह द बारासिंगा है, जिसे रोहन चक्रवर्ती ने मार्च दो हज़ार सत्रह में दिया था। तो बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है क्योंकि एकमात्र ऐसा राष्ट्रीय उद्यान है जिसका स्वयं का शुभंकर है और शुभंकर का नाम क्या है? भूर सिंह द बारासिंगा। और किसने दिया था? तो रोहन चक्रवर्ती ने दो हज़ार सत्रह में दिया था। तो याद रखिए बहुत महत्वपूर्ण फैक्ट है, mppsc में दो से तीन बार अभी तक पूछा जा चुका है। चलिए अब ये एकमात्र ऐसा राष्ट्रीय उद्यान है जिससे होकर के हवाई पट्टी गुजरती है। तो याद रखिएगा एकमात्र ऐसा राष्ट्रीय उद्यान भारत का जिससे होकर के हवाई पट्टी गुजरती है तो कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान। और ये है वहां का चित्र कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान। जब हम एंटर करते हैं तो ये है कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान का एंट्री पॉइंट। अब देखिए पार्क इंटरप्रिटेशन परियोजना के तहत इसमें जो है कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान को अन्य राष्ट्रीय उद्यानों से जोड़ा जा रहा है। तो पार्क इंटरप्रिटेशन परियोजना जो है वो भी आपकी कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान के अंतर्गत ही चल रही है। तो ये महत्वपूर्ण फैक्ट थे कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान से जो आपकी परीक्षाओं में आएंगे। आप बस पढ़ते चलिए मन लगाकर। इसके बाद जो दोनों वीडियो के बाद में जो एमसीक्यू वाला सेशन लेकर के आएंगे, प्रश्न लेकर के आएंगे, वो आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण साबित होंगे। और अगर आपने इन दोनों वीडियो को अच्छे से देख लिया तो उन प्रश्नों को आप चुटकियों में सॉल्व कर देंगे। ठीक है, तो ये कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान से संबंधित सारी बातें थी। चलिए चलते हैं अगले राष्ट्रीय उद्यान की ओर।
यह है आपका पन्ना राष्ट्रीय उद्यान, पन्ना टाइगर रिजर्व, ठीक है। ये इसका एंट्री पॉइंट है पन्ना राष्ट्रीय उद्यान का। ये देखिए बहुत बेहतरीन सा यहाँ पर गेट बनाया गया है। आइए इसके बारे में आपको संपूर्ण जानकारी देते हैं। तो यह राष्ट्रीय उद्यान पन्ना और छतरपुर जिले में विस्तृत है। कहां पर? पन्ना और छतरपुर जिले में विस्तृत है। सन 1981 में गगऊ राष्ट्रीय उद्यान को परिवर्तित करके पन्ना राष्ट्रीय उद्यान में बदल दिया गया। याद रखिए पन्ना राष्ट्रीय उद्यान 1981 में बना, इससे पहले यह किस नाम से जाना जाता था? तो गगऊ राष्ट्रीय उद्यान के नाम से जाना जाता था पन्ना राष्ट्रीय उद्यान को। याद रखिएगा, बहुत महत्वपूर्ण फैक्ट है। इस राष्ट्रीय उद्यान का क्षेत्रफल 543 वर्ग किलोमीटर है, इस राष्ट्रीय उद्यान का क्षेत्रफल। आइए और जानकारी देते हैं पन्ना के बारे में। तो उन्नीस सौ चौरानवे में इसे टाइगर प्रोजेक्ट के अंतर्गत शामिल किया गया। तो बनाया कब गया? 1981 में। टाइगर प्रोजेक्ट उन्नीस सौ चौरानवे में प्रारंभ हुआ इस राष्ट्रीय उद्यान में। 1981 से पहले यह गगऊ वन्यजीव अभ्यारण्य और छतरपुर वन संभाग का क्षेत्र कहलाता था। यानी गगऊ वन्यजीव अभ्यारण्य और छतरपुर वन्यजीव अभ्यारण्य दोनों को मिलाकर के पन्ना राष्ट्रीय उद्यान बनाया गया है। याद रखिएगा इस फैक्ट को, बहुत महत्वपूर्ण है। केन की सहायक नदी जो श्यामरी है वो पन्ना वन्यजीव अभ्यारण्य से होकर के बहती है। तो ये भी महत्वपूर्ण है, कौन सी नदी बहती है? तो केन की सहायक नदी श्यामरी जो है वो पन्ना राष्ट्रीय उद्यान से होकर के बहती है। और केन को वास्तव में पन्ना की जीवन रेखा कहा जाता है। अब आपसे पूछ लें कि पन्ना की जीवन रेखा कौन सी नदी है, तो केन नदी जो है वो पन्ना राष्ट्रीय उद्यान की जीवन रेखा है। 25 अगस्त 2011 से पन्ना को बायोस्फीयर रिजर्व में परिवर्तित कर दिया गया। अब देखिए बायोस्फीयर रिजर्व कितने हैं मध्य प्रदेश में, तो मध्य प्रदेश में तीन जैवमंडलीय क्षेत्र जिन्हें बायोस्फीयर रिजर्व कहा जाता है वो हैं कौन-कौन से? पचमढ़ी, अचानकमार और पन्ना, ये तीन हैं, ठीक है। तो पन्ना को कब परिवर्तित किया गया? तो 25 अगस्त 2011 से पन्ना को बायोस्फीयर रिजर्व में परिवर्तित कर दिया गया था। इसी उद्यान के अंतर्गत केन नदी पर जो है कौन सी परियोजना, घड़ियाल संरक्षण परियोजना केन नदी पर चल रही है। तो आपसे पूछा जा सकता है किन नदियों पर घड़ियाल परियोजना चल रही है मध्य प्रदेश में, तो तीन नदी पर घड़ियाल परियोजना चल रही है। कौन सी? केन नदी पर यहीं चल रही है, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं चंबल नदी पर, तो भिंड मुरैना के क्षेत्र में चंबल नदी पर घड़ियाल परियोजना चल रही है। और एक और नदी बनती है आपकी, वो है सोन नदी, जो कि अमरकंटक से निकलती है, तो सोन नदी पर भी घड़ियाल संरक्षण परियोजना चल रही है। तो तीन जगह पर घड़ियाल संरक्षण परियोजना चल रही है। सारी जानकारी हमने आपको दे दी। तो ये पन्ना राष्ट्रीय उद्यान से संबंधित बहुत महत्वपूर्ण ये फैक्ट थे, ठीक है। चलिए तीसरे राष्ट्रीय उद्यान की ओर चलते हैं। आज हमने इस टॉपिक में जो टाइगर प्रोजेक्ट जिन पर चल रहे हैं छह राष्ट्रीय उद्यानों पर, उन छह राष्ट्रीय उद्यानों को कवर किया है, महत्वपूर्ण फैक्ट चित्र सहित यहाँ पर कवर किया है। उसके बाद हम आपको एक ट्रिक देंगे जिससे आपको याद हो जाएगा बहुत आसानी से कि कौन कौन से यहाँ पर राष्ट्रीय उद्यानों पर टाइगर प्रोजेक्ट चल रहा है। एक बेहतरीन एक लाइन की ट्रिक है और आपको पूरा याद हो जाएगा। चलिए नंबर तीन, बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान। आइए देखते हैं बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान के बारे में।
तो ये सुंदर दृश्य है बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान का। आपको अगर टाइगर को करीब से देखना है तो बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान में जरूर भ्रमण कीजिएगा। चलिए, बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान की स्थापना उन्नीस सौ अड़सठ में की गई थी, ये महत्वपूर्ण फैक्ट है, आपको याद रखना है। उन्नीस सौ तिरानवे में इसे टाइगर प्रोजेक्ट के अंतर्गत लाया गया था। पन्ना उन्नीस सौ चौरानवे, उन्नीस सौ चौहत्तर में आपका कान्हा और बांधवगढ़ को उन्नीस सौ तिरानवे में टाइगर प्रोजेक्ट के अंतर्गत लाया गया था। अब देखिए, यह राष्ट्रीय उद्यान जो है वो बत्तीस पहाड़ियों से घिरा हुआ है। इसका कुल क्षेत्रफल जो है चार सौ सैंतीस वर्ग किलोमीटर है। याद रखना है आपको, बत्तीस पहाड़ियों से घिरा हुआ एकमात्र वन्यजीव अभ्यारण्य कौन सा है? तो बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान है, ठीक है। अब बाघों का सर्वाधिक घनत्व जो है वो इसी राष्ट्रीय उद्यान के अंतर्गत पाया जाता है। सर्वाधिक बाघ कहाँ पाए जाते हैं? तो कान्हा में। लेकिन सर्वाधिक बाघों का घनत्व कहाँ पर है? तो बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान में है। प्रति आठ किलोमीटर पे आपको एक बाघ देखने को जरूर मिल जाएगा। तो सर्वाधिक घनत्व जो है वो कहाँ पर है आपका? बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान में। माधवगढ़ का किला इसी राष्ट्रीय उद्यान के अंतर्गत या आता है। कौन सा किला? माधवगढ़ का किला। और यहीं से होकर के चरण गंगा नदी गुजरती है। तो बहुत महत्वपूर्ण फैक्ट है, चरण गंगा नदी कहाँ से गुजरती है? तो आपकी यहीं से होकर के, इसी राष्ट्रीय उद्यान से होकर के चरण गंगा नदी गुजरती है। ये प्रश्न बार बार बनते हैं MP POLICE में, जहाँ से भी जिस भी राष्ट्रीय उद्यान से होकर के कोई भी नदी गुजर रही है तो वो महत्वपूर्ण फैक्ट बन जाता है। यहीं पर जो है शेषशाही तालाब है और भगवान विष्णु की लेटी हुई प्रतिमा इसी वन्यजीव अभ्यारण्य के अंतर्गत आती है। तो चरण गंगा नदी के बगल से शेषशाही तालाब बना है और यहीं पर भगवान विष्णु की लेटी हुई प्रतिमा है। याद रखना है आपको। बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व में चार्जर नाम का एक प्रसिद्ध नर बाघ था, जिसके नाम पर यहाँ पर चार्जर पॉइंट का भी निर्माण किया गया है। याद रखिए, चार्जर नाम का नर बाघ किस राष्ट्रीय उद्यान में था? तो बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान में टाइगर जो चार्जर नाम का बाघ है, नर बाघ, वो पाया जाता था। उसके बाद उसी के नाम पर चार्जर पॉइंट का निर्माण किया गया है। तो प्रश्न बन सकता है MP POLICE में कि चार्जर पॉइंट किस राष्ट्रीय उद्यान के अंतर्गत आता है? तो भाई बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान के अंतर्गत चार्जर पॉइंट आता है। ऐसे ही बहुत से प्रश्न हम आपको तीसरी वीडियो में लेकर के आएंगे। तीसरी वीडियो जो है वो आपके प्रश्नों से संबंधित होगी। अब देखिए, कबीर चौरा पर्यटन स्थल इसी राष्ट्रीय उद्यान के अंतर्गत स्थित है। कौन सा पर्यटन स्थल? कबीर चौरा पर्यटन स्थल। ये भी महत्वपूर्ण फैक्ट है, याद रखिएगा। कबीर चौरा पर्यटन स्थल बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान के अंतर्गत आता है। इतने सारे फैक्ट थे जो आपको बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान से जरूर पढ़ के जाने हैं। चलिए अब चौथे राष्ट्रीय उद्यान की ओर चलते हैं। तो चौथा है आपका पेंच राष्ट्रीय उद्यान। बाघों के बच्चे आपको यहाँ पर देखते देखने को मिल रहे हैं, बड़े खेलते कूदते, और बहुत से लोग यहाँ पर भ्रमण करने जाते हैं। पेंच राष्ट्रीय उद्यान तो कहाँ पर स्थित है, कैसा कैसा निर्माण किया गया है, कब टाइगर प्रोजेक्ट में आया, सारी जानकारी आइए हम आपको देते हैं। तो इस राष्ट्रीय उद्यान को प्रियदर्शनी राष्ट्रीय उद्यान के नाम से भी जाना जाता है। अब इसका नाम क्या कर दिया गया है? तो प्रियदर्शनी इंदिरा गांधी पेंच राष्ट्रीय उद्यान इसको कहा जाता है। नया इसका परिवर्तित नाम है, याद रखिएगा।
इस उद्यान का नाम इसमें बहने वाली पेंच नदी के ऊपर रखा गया है। तो पेंच टाइगर रिजर्व में कौन सी नदी बहती है? तो पेंच नदी बहती है। चरणगंगा बांधवगढ़ में बहती है। केन कहाँ पर बहती है? तो केन को भी आपको याद रखना है। श्यामरी, केन की सहायक नदी श्यामरी कहाँ पर बहती है? तो सारे के सारे फैक्ट आपको याद रखने हैं, जो भी नदियां जहां से भी होकर के गुजर रही है, ठीक है। तो पेंच नदी इसमें होकर गुजरती है, इसलिए इसका नाम पेंच रखा गया था। इस क्षेत्र को मोगली लैंड के नाम से भी जाना जाता है। मोगली लैंड के नाम से किसे जाना जाता है? तो पेंच राष्ट्रीय उद्यान को। भारतीय रूडयार्ड किपलिंग की प्रसिद्ध पुस्तक द जंगल बुक का जो विषय है वो इसी मोगली लैंड की किंवदंती से जुड़ा हुआ है। यानी कि पेंच राष्ट्रीय उद्यान को देखते हुए ही जो भारतीय रूडयार्ड किपलिंग है उन्होंने एक किताब लिखी थी, उसका नाम क्या था? द जंगल बुक था। और जो मोगली उसमें एक किरदार निभाया गया है वो यहीं पर पाया जाता है। यानी मोगली लैंड जो है वो पेंच राष्ट्रीय उद्यान को देख करके ही बनाई गई है, याद रखिएगा इस बात को, ठीक है। स्थापना की बात कर लेते हैं तो इसकी स्थापना 1977 में अभ्यारण्य के रूप में की गई थी। 1977 में अभ्यारण्य के रूप में इसकी स्थापना की गई थी। उन्नीस सौ तिरासी में इसे राष्ट्रीय उद्यान तथा उन्नीस सौ बानवे में प्रोजेक्ट टाइगर में शामिल किया गया। पिछले वाले वीडियो में हमने इससे संबंधित एक प्रश्न लिया था, तो हमने आपको कहा था कि अगली वीडियो जो आने वाली है राष्ट्रीय उद्यान की, उसमें हम संक्षिप्त में पूरी जानकारी आपको देंगे। तो उन्नीस सौ सतहत्तर में स्थापना, अभ्यारण्य के रूप में, तिरासी में राष्ट्रीय उद्यान और बानवे में प्रोजेक्ट टाइगर इसमें स्थापित किया गया था। कौन से राष्ट्रीय उद्यान में? पेंच प्रियदर्शनी इंदिरा गांधी राष्ट्रीय उद्यान, ठीक है। यह राष्ट्रीय उद्यान छिंदवाड़ा और सिवनी जिले के अंतर्गत आता है। किस किस में? छिंदवाड़ा और सिवनी दो जिलों में यह फैला हुआ है। आपको अगर ऑप्शन में पूछा जाएगा कि पेंच राष्ट्रीय उद्यान किस जिले में है, तो सिवनी वहां पर आपको मिल जाएगा, तो सिवनी आपको टिक करके आना है। अगर सिवनी नहीं मिले तो छिंदवाड़ा मिल जाएगा, दोनों एक साथ में कभी नहीं मिलेंगे, ये बात याद रखिएगा, ठीक है। चलिए अगले अगले फैक्ट की ओर चलते हैं। तो पेंच नदी पर स्थित अंतर्राष्ट्रीय जल विद्युत परियोजना तोहल डोह बांध के कारण उद्यान के मध्य भाग में विशाल झील बन गई है। तो आपसे पूछा जा सकता है किस एक राष्ट्रीय उद्यान के अंतर्गत विशाल झील का निर्माण हो गया है, तो पेंच राष्ट्रीय उद्यान के अंतर्गत बिल्कुल बीचों बीच विशाल झील का निर्माण हो गया है। क्यों हो गया है? तो यहाँ पर एक अंतर्राष्ट्रीय जल विद्युत परियोजना तोहल डोह परियोजना चल रही है। कौन सी? तोहल डोह बांध की वजह से यहाँ पर क्या हो गया है? झील का निर्माण हो गया है, याद रखिएगा। चलिए, कृष्ण मृगों की सर्वाधिक संख्या यहीं पर पाई जाती है। अब कृष्ण मृग क्या होते हैं? तो याद है आपको सलमान खान वाला केस? हाँ जी, कृष्ण मृग यानी काले हिरन को उन्होंने मार दिया था, अभी तक केस चल रहा है। तो वही वाला जो काला हिरण है जो उनका काल बन गया है भैया, तो काला हिरण जो है वो कहाँ पर सर्वाधिक पाया जाता है? तो यही आपके पेंच राष्ट्रीय उद्यान के अंतर्गत कृष्ण मृगों की संख्या सर्वाधिक पाई जाती है। तो ये महत्वपूर्ण जानकारी थी आपकी पेंच राष्ट्रीय उद्यान से संबंधित। एक एक पॉइंट हमने आपको याद करा दिया, इससे बाहर प्रश्न नहीं जाने वाला है। चलिए अगले अगले राष्ट्रीय उद्यान की ओर चलते हैं।
तो ये आपका सतपुड़ा वन्य जीव अभ्यारण्य, सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान, ठीक है, ये उसका एंट्री पॉइंट है, आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पर। बहुत मनोरम दृश्य आपको मध्य प्रदेश के अंदर मिलेंगे। कभी मध्य प्रदेश घूमने आप जरूर आइएगा अगर आप मध्य प्रदेश के बाहर के निवासी हैं तो। चलिए आपको जानकारी देते हैं सतपुड़ा वन्य जीव अभ्यारण्य के बारे में। तो देखिए, यह मध्य प्रदेश का पहला वन्यजीव अभ्यारण्य है जिसे बायोस्फीयर बनाया गया था। जैसा कि हमने आपको बताया है, तीन जगह बायोस्फीयर रिजर्व जैवमंडलीय क्षेत्र बनाए गए हैं। तो सबसे पहले पचमढ़ी में 1999 में जैव जैव वन्यजीव अभ्यारण्य बनाया गया था और उसके अंतर्गत किसको लाया गया था? सतपुड़ा वन्यजीव अभ्यारण्य को इसके अंतर्गत लाया गया था, जो कि पचमढ़ी में ही स्थित है। ठीक है, पचमढ़ी मतलब सतपुड़ा के अंदर स्थित है। इस वजह से सतपुड़ा वन्यजीव अभ्यारण्य को सबसे पहले जैवमंडलीय क्षेत्र बनाया गया था, सबसे पहले घोषित किया गया था। तो आपसे पूछा जा सकता है मध्य प्रदेश में बनने वाला सबसे पहला जैवमंडलीय क्षेत्र कौन सा है? तो वो आपका कौन सा है? सतपुड़ा टाइगर रिजर्व। ठीक है, उसके बाद अगली फैक्ट की बात करते हैं। 1981 में इसे राष्ट्रीय उद्यान की स्थापना हुई। इस राष्ट्रीय उद्यान की स्थापना कब हुई? तो 1981 में इसकी स्थापना हुई। एक और कौन है भाई? तो शुरू में ही करा था पन्ना राष्ट्रीय उद्यान 1981 में स्थापना हुई। सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान 1981 में स्थापना हुई। याद करने में आपको बहुत सहायता प्राप्त होगी। इसी इस राष्ट्रीय उद्यान की स्थापना हो गई। 2000 में इसे टाइगर प्रोजेक्ट रिजर्व घोषित कर दिया गया। तो सन 2000 में इसे टाइगर प्रोजेक्ट रिजर्व घोषित कर दिया गया। और 2000 में मध्य प्रदेश से कौन अलग हो गया था? तो छत्तीसगढ़ मध्य प्रदेश से अलग हो गया था। ठीक है, चलिए और जानकारी आपको देते हैं इसके बारे में। अब इस टाइगर रिजर्व से होकर के देनवा नदी गुजरती है जो नर्मदा की सहायक है। कौन सी नदी गुजरती है? तो भाई देनवा नदी गुजरती है। बहुत महत्वपूर्ण फैक्ट है। नदियां जितनी गुजर रही हैं आपको बिल्कुल याद करके रखना है। एक मैप बना लीजिए, कल हम आपको एक आध दो दिन में आपको मैप बनाना बता देंगे कि मैप को कैसे बनाना है, कैसे जिले भरने हैं, कैसे नदियां गुजारनी है, कैसे आपको मैपिंग करनी है। मैपिंग अगर आपकी एक बार हो गई तो भाई साठ परसेंट काम आपका हो गया। हाँ जी, मैपिंग आपके लिए बहुत जरूरी है मध्य प्रदेश के भूगोल की दृष्टि से। अब देखिए कौन सी नदी गुजर रही है? तो देनवा नदी गुजर रही है जो नर्मदा की सहायक नदी है। इस राष्ट्रीय उद्यान को पचमढ़ी वन्यजीव अभ्यारण्य और बोरी वन्यजीव अभ्यारण्य को मिलाकर के बनाया गया है। तो किस किस को, सतपुड़ा को किसको मिलाकर बनाया गया है? तो इससे पहले पचमढ़ी वन्यजीव अभ्यारण्य हुआ करता था और बोरी वन्यजीव अभ्यारण्य हुआ करता था, दोनों को मिलाकर के सतपुड़ा वन्यजीव अभ्यारण्य का निर्माण किया गया है। बेहतरीन फैक्ट। इसका क्षेत्रफल 524 वर्ग किलोमीटर है। कितना है? 524 वर्ग किलोमीटर है। चलिए और जानकारी आपको देते हैं। राज्य का एक महत्वपूर्ण जो हिल स्टेशन है पचमढ़ी, तो राज्य का एक महत्वपूर्ण हिल स्टेशन जो पचमढ़ी है वो इसी वन्य जीव अभ्यारण्य के अंतर्गत आता है। तो हिल स्टेशन कौन सा है? पचमढ़ी वन्य जीव अभ्यारण्य, पचमढ़ी जो हिल स्टेशन है वो सतपुड़ा वन्य जीव अभ्यारण्य के अंतर्गत आता है। अब देखिए महत्वपूर्ण फैक्ट, चूरना पर्यटन स्थल और मड़ई पर्यटन स्थल इसी राष्ट्रीय उद्यान के अंतर्गत आते हैं। स्टार लगा लीजिए, आपसे पूछा ही जाएगा। चूरना पर्यटन स्थल और मड़ई पर्यटन स्थल, ये दोनों पर्यटन स्थल सतपुड़ा वन्यजीव अभ्यारण्य के अंतर्गत आते हैं। और मध्य प्रदेश की सर्वोच्च ऊंची चोटी जो है धूपगढ़, सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान के अंतर्गत आती है। कौन सी चोटी? धूपगढ़, जो कि मध्य प्रदेश की सबसे ऊंची चोटी है, वो इसी राष्ट्रीय उद्यान के अंतर्गत आती है। कहां पर स्थित है? पचमढ़ी अमरकंटक में स्थित है धूपगढ़ आपकी। चलिए तो आखिरी यहाँ पर छठवां राष्ट्रीय उद्यान है जो टाइगर प्रोजेक्ट के अंतर्गत लाया गया है, वो है संजय डुबरी राष्ट्रीय उद्यान। तो यहाँ पर अभी आपको बाघ बहुत ता, अच्छी तादाद में देखने को मिल जाएंगे संजय डुबरी राष्ट्रीय उद्यान। और इससे संबंधित एक बहुत महत्वपूर्ण, बहुत प्यारा सा फैक्ट है हम आपको बताने वाले हैं, आइए देखते हैं। संजय डुबरी राष्ट्रीय उद्यान की स्थापना उन्नीस सौ इक्यासी में की गई थी। तो तीन राष्ट्रीय उद्यान उन्नीस सौ इक्यासी में स्थापित किए गए हैं। अब तो आपको आसानी से याद हो जाएंगे मेरे भाई। पन्ना राष्ट्रीय उद्यान भी उन्नीस सौ इक्यासी में है, संजय डुबरी राष्ट्रीय उद्यान भी उन्नीस सौ इक्यासी में है, और इससे जस्ट पहले जो अभी हमने आपको सतपुड़ा वन्यजीव अभ्यारण्य कराया उन्नीस सौ इक्यासी में। तो ये बात तो आपको याद हो जानी ही चाहिए। अब देखिए जो सतपुड़ा है दो हज़ार में यहाँ पर आपका टाइगर प्रोजेक्ट चालू किया गया था, और संजय की बात करते हैं तो दो हज़ार आठ और नौ में इसे टाइगर प्रोजेक्ट में शामिल कर लिया गया था। कब? दो हज़ार आठ और नौ में, ठीक है। अब देखिए पहले यह सीधी और सरगुजा क्षेत्र में आता था, किंतु वर्ष दो हज़ार में नए राज्य छत्तीसगढ़ का गठन होने के बाद में वर्तमान में केवल सीधी क्षेत्र में आता है। तो आपसे पूछा जा सकता है संजय राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है, तो सीधी क्षेत्र के अंतर्गत आता है संजय राष्ट्रीय उद्यान। कैसे याद करेंगे? ऐसे याद कर लीजिए, संजय बहुत सीधा है, संजय सीधा, तो संजय कहाँ पर है? सीधी में है। तो संजय राष्ट्रीय उद्यान सीधी में स्थित है। क्यों स्थित है? इससे पहले ये सरगुजा क्षेत्र में भी आता था, लेकिन छत्तीसगढ़ जब से अलग हुआ है तो जो संजय का आधा पार्ट है वो चला गया है छत्तीसगढ़ में। आगे आपको फैक्ट में बताते हैं कि छत्तीसगढ़ में उसे किस नाम से जाना जाता है। तो इसके बचे हुए हिस्से का नाम छत्तीसगढ़ में गुरु घासीदास राष्ट्रीय उद्यान है। तो छत्तीसगढ़ में संजय का ही बचा हुआ जो स्थान, वो जो भाग है वो गुरु घासीदास राष्ट्रीय उद्यान के नाम से जाना जाता है छत्तीसगढ़ में। उन्नीस सौ इकसठ में, अब देखिए महत्वपूर्ण फैक्ट, आपको मजा आएगा। उन्नीस सौ इकसठ में रीवा के महाराज मार्तंड सिंह द्वारा मोहन नाम का सफेद बाघ को इन्हीं जंगलों से लाकर गोविंदगढ़ किले में रखा गया था। जो मोहन नाम का एकमात्र सफेद बाघ इस समय विश्व में पाया जाता था वो कहाँ पर पाया गया था? तो यहीं पर आपके संजय राष्ट्रीय उद्यान में पाया गया था। तो रीवा के महाराज थे, कौन थे? तो मार्तंड सिंह जो थे, उन्होंने मोहन नाम के सफेद बाघ को यहाँ पर पकड़ा और गोविंदगढ़ किले में ला करके रखा था। ऐसा नहीं कि शिकार किया, शिकार नहीं, पकड़ करके गोविंदगढ़ किले, किले में रख दिया था, क्योंकि उन्हें शक था कहीं ऐसा ना हो कि किसी शिकारी के हाथ पड़ जाए, क्योंकि एकमात्र सफेद शावक था। ठीक है, ठीक है। बाद में मोहन की मदद से ही अन्य सफेद बाघों का जन्म हुआ है। तो विश्व में आपको आज जितने भी सफेद बाघ दिखाई दे रहे हैं वो सभी व्हाइट टाइगर जो है वो मोहन की संतति माने जाते हैं। इससे पहले वाली वीडियो में भी हमने आपको बताया था, जब रीवा, रीवा का जिक्र आया था तब हमने आपको बताया था कि महाराज मार्तंड सिंह ने बहुत से राष्ट्राध्यक्षों को सफ़ेद बाघ जो है वो गिफ्ट किए थे। तो विश्व में जितने सफ़ेद बाघ आपको अभी दिखाई दे रहे हैं, बचे कुचे जितने भी सफ़ेद बाघ हैं वो सारे के सारे जो है मोहन की संतति हैं। ठीक है, मोहन के भाई बहबाद हैं, मोहन के पुत्र, मोहन की सतना संतान है। ठीक है, अब देखिए तो बाद में मोहन जो है, मोहन, मोहन की मृत्यु हो गई। ठीक है, तो मोहन की मृत्यु होने के बाद में जो है विश्व में जो जितने भी यहाँ पर सफ़ेद बाघ हैं वो सब मोहन की संतति माने जाते हैं, उन सबको बचा करके रखा जाता है। ठीक है, चलिए आपको और जानकारी देते हैं जो महत्वपूर्ण जानकारी है। प्रसिद्ध पर्यटन स्थल।
तो कुछ प्रसिद्ध पर्यटन स्थल जैसे भुईमार गुफा, राजगढ़ी गिद्दा, गिद्दा पहाड़, वरचर बांध, धोंगा मंदिर, रमदहा कुंड और कन्हैया दह आदि इसी राष्ट्रीय उद्यान में स्थित है। कौन कौन स्थित है? तो राजगढ़ी गिद्दा, राजगढ़ी गिद्दा पहाड़, वरचर बांध, धोंगा मंदिर, रमदहा कुंड, कन्हैया दह और भुईमार गुफा, ये आपके संजय डुबरी राष्ट्रीय उद्यान के अंतर्गत ही आते हैं। अब देखिए रीवा के सफ़ेद शेर की सच्ची कहानी। अब इसकी बहुत इंटरेस्टेड कहानी है, अगर आप कमेंट करेंगे तो किसी दिन हम आपको सुनाएंगे कि मोहन को कैसे कैसे लाया गया था, कैसे कैसे यहाँ पर मोहन भाग निकले थे भाई, मतलब कि थोड़े से बड़े हुए तो महाराजा मार्तंड सिंह बहुत इनकी केयर करते थे, ठीक है, लेकिन मोहन जैसे ही थोड़े से बड़े हुए तो दीवार फांद के भाई भाग गए थे। बाद में इनको पकड़ करके लाया गया था, भाई घर पर ही रहना, तुमको कहीं जाना नहीं है, ठीक है। फिर बाद में कैसे कैसे इनकी संतति उत्पन्न हुई और पूरे विश्व को यहाँ पर सफ़ेद बाघों को बांटा गया, वो सारी जानकारी हम आपको किसी दिन देंगे अगर आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे तो, ठीक है। तो रीवा के सफ़ेद बाघ की सच्ची कहानी किसी ने आपको सुनाई जाएगी। तो मोहन नाम का सफ़ेद बाघ जो है संजय डुबरी राष्ट्रीय उद्यान में पाया गया था। अब देखिए आपको याद कैसे करना है कि किन किन राष्ट्रीय उद्यानों पर यहाँ पर प्रोजेक्ट टाइगर चल रहा है मध्य प्रदेश में, तो छः पर चल रहा है। तो ऐसे याद कर लीजिए, संजय, कान्हा और पेंच पर सत्य का पन्ना बांध दो। संजय, कान्हा और पेंच पर सत्य का पन्ना बांध दो। अब कैसे याद हो जाएगा? तो ये पहले आ रहा है संजय, तो संजय राष्ट्रीय उद्यान पर टाइगर प्रोजेक्ट चल रहा है। उसके बाद कान्हा, कान्हा पर भी टाइगर चल रहा है, और पेंच, इन तीनों पर टाइगर प्रोजेक्ट चल रहा है। तो संजय, कान्हा, पेंच पर सत्य, सत्य का मतलब हो गया सतपुड़ा टाइगर रिजर्व, ठीक है। सत्य का पन्ना, पन्ना में भी आपका टाइगर रिजर्व चल रहा है, और बांध दो, बांध दो से आपका बांधवगढ़ आ जाएगा। तो ऐसे आप याद कर सकते हैं। छह राष्ट्रीय उद्यानों पर मध्य प्रदेश में जो आपका टाइगर प्रोजेक्ट चल रहा है, कौन कौन से हैं? कन्ना, संजय, कान्हा, पेंच पर सत्य का पन्ना बांध दो। और एकमात्र जो आपका राता पानी है, राता पानी पर भी यहाँ पर वन्यजीव अभ्यारण्य के अंतर्गत, राता पानी वन्यजीव अभ्यारण्य में जो है आपका ये चल रहा है आपका टाइगर प्रोजेक्ट, ठीक है। चलिए अब देखिए, हम रोज आपसे कम्युनिटी बॉक्स में एक प्रश्न पूछते हैं रोज शाम को साढ़े चार बजे। तो कौन, जिन लोगों ने यहाँ पर आंसर दिया है तो वो उन सारे लोगों की आपके स्क्रीनशॉट हम आपके लिए लेकर के आ गए हैं। हमने पूछा था कि लाल बाल पाल के अंतर्गत कौन नहीं आता है, यह हमने आपसे पूछा था, तो किस किस ने सही सही आंसर दिया, आइए देखते हैं। तो सबसे पहले लवली तिवारी ने बताया है गोपाल कृष्ण गोखले जो है वो लाल बाल पाल के अंतर्गत नहीं आते हैं, ठीक है। उसके बाद कान्हा त्रिपाठी ने बताया है गोपाल कृष्ण गोखले। उसके बाद अंतिमा तिवारी ने बताया तीन लीडर जिन्होंने भारतीय भारतीय स्वाधीनता संग्राम के मोड़ को ही अलग कर दिया था, कौन कौन से थे? तो बाल गंगाधर तिलक, लाला लाजपत राय, बिपिन चंद्र पाल, ये तीनों लोग लाल बाल पाल के अंतर्गत आते हैं। उसके बाद प्रशांत गुप्ता ने बताया है गोपाल कृष्ण गोखले जो कि महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु थे, ये यहाँ पर लाल बाल पाल के अंतर्गत नहीं आते हैं। लाल बाल पाल में गोपाल कृष्ण गोखले नहीं आते हैं, अंतिमा तिवारी ने बताया है। संजय तोमर पोरसा किर्राज से बता रहे हैं कि लाल बाल पाल के अंतर्गत यहाँ पर गोपाल कृष्ण गोखले नहीं आते हैं। धर्मेंद्र गुर्जर ने बिल्कुल सही आंसर दिया है, गोपाल कृष्ण गोखले लाल बाल पाल के अंतर्गत नहीं आते हैं। तो रोज शाम को हम कमेंट कम्युनिटी टैब में आपसे एक प्रश्न पूछते हैं, उसका आंसर जरूर दिया कीजिएगा।
तो इसका पार्ट टू बहुत जल्द आने वाला है, जो कि बिना टाइगर प्रोजेक्ट वाले छह राष्ट्रीय उद्यान और रह गए हैं, ठीक है। तो उन सबको हम लेकर के आएंगे, ऐसे ही वीडियो सचित्र वर्णन आपको दिखाई देगा। अब देखिए झरने वाली वीडियो हमने आपको ऐसे ही याद कराई है। तो अब आप अगर स्क्रीन पर देखेंगे तो आपको एक एमपी की प्लेलिस्ट दिखाई दे रही होगी, उस प्लेलिस्ट पर क्लिक कीजिए और पूरी की पूरी एमपी की वीडियो जाकर के देख लीजिए, क्योंकि बहुत महत्वपूर्ण है आपके आगामी परीक्षाओं के लिए। एमपी जो है सत्तर परसेंट रोल आपको सफल करने में मध्य प्रदेश जीके का ही होने वाला है, याद रखिएगा, ठीक है। तो बहुत महत्वपूर्ण होगी ये जो सामने आपको प्लेलिस्ट राइट साइड में यहाँ पर दिखाई दे रही है, ठीक है। तो जल्द ही मिलते हैं, वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, दोस्तों के पास शेयर जरूर कर दीजिएगा। जल्द ही मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।